मैं तुम्हें समझाने की क्या कोसिस कर रहा हूँ कि अगर हमारे पास fx कोई constant function k आ जाए ठीक है अब अगर तुम f of fx लो एक बार composition लो तो क्या होगा f of fx की जगह की fk भी k आ जाएगा यहां तो तुम कोई भी x जालोगों वो तो क्य ही आएगा हएगा अगर तुम f of f of fx ले लो ढू यह क्या हो जाएगा f of f इसमें fine x की जगहां पर के जालोगे और तो fk लोगोगो फो fk जाएगा तो f of fk विर fk क्य हो जाएगा मतलब कि कितनी बार भी तुम composition ले लो में question number 2 क्या बोल रहा है कि for a matrix A यह हमारे पास एक matrix दे रखा है find the value of pi r is equal to 1 to 50 10 2 r minus 1 and 1 इसका value निकालो तो ठीक है देख लेते हैं यह भी question तुम लोग को homework में दिया था तुम लोग ने solve नहीं किया solve करके मुझे बताएं नहीं यह question solve नहीं किया कोई बात नहीं मैं कर देता हूं solve इस question में बच्चे क्या है कि हमारे पास solution 2 है देखो दिख रहा है ना question solution 2 देखो हमारे पास क्या दे रखा है एक matrix A दे रखा है क्या दे रखा है 10 2 r minus 1 1 तो बोला है यह तो given है बोला है कि इसका value निकालो कि इसका value निकालो pi r is equal to 1 to 50 इसका value निकालो pi का मतलब आप समझते होगे product होता है इसका मतलब क्या है कि r का value 1 लो इसका मतलब क्या है यह इसका value मैं बता रहा हूं यह इसका मतलब है 1 0 R का value 1 लोगे तो क्या हो जाएगा 2 minus 1 1 यह R का value 1 लिया फिर R का value 2 लो multiply करो 1 0 2 लोगे तो 4 minus 1 3 1 ऐसे करकर कि R का value तुमको क्या डालना है 1 0 50 डालना है 100 minus 1 99 by 1 इस इतने matrix का यह जो 50 matrix आ रहे हैं इसका product लेना है दीख इसके एक वलोगा ठीक है अब कैसे निकालेंगे तो यहाँ पर तो common sense है कि ऐसा तो हम करेंगे नहीं कि R का value 1 डालेंगे 2 डालेंगे 3 डालेंगे ऐसे करके 50 matrix डालेंगे और 50 डालने के बाद क्या कर लेंगे उसको multiply कर देंगे कोई हम mathematics के question solve कर मजाब तो नहीं चल रहे है कोई पागल बंती तो चल नहीं नहीं हमारी कि इसको मैं ऐसे solve करो तो इसका मतलब क्या है सीधा सीधा मतलब क्या है कि कोई trick लगड़ा होगा trick क्या लगड़ा होगा बहुत आसान है तो यह matrix को calculate करो R is equal to 1 पे तो 1 पे calculate करोगे तो क्या हो जाएगा 1 0 2 R minus 1 1 बहुत आसान है तो यह क्या हो जाएगा 1 चलो यहाँ पे press page में उसकरता हूँ यह चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ solution to A matrix क्या given है 1 0 2 R minus 1 1 and हमें क्या चाहिए R is equal to 1 to 50 तो 1 2 R minus 1 1 इसका sorry 0 यह चाहिए value ठीक है अब यहाँ देखो हमें इसका value चाहिए तो हमने क्या किया A को सबसे पहले calculate क्या R is equal to 1 पे तो यह हमें क्या मिल गया तो यह हमें मिल गया 1 0 1 1 ठीक है फिर A को calculate क्या R is equal to 2 पर तो 2 पर calculate क्या तो क्या मिल गया 1 0 4 minus 1 3 1 अब हमने a r is equal to 1 into a r is equal to इसको multiply कर दिया तो multiply कर दिया तो 1 1 0 1 और ये क्या हो गया 1 3 0 1 तो इसको multiply करोगे तो क्या होगा 1 into 1 ये 1 into 1 और 0 तो ये 1 हो गया पर ये क्या होगा 3 plus 1 4 4 को क्या लेख सकतो 2 square ये क्या हो जाएगा 0 into 00 ये क्या हो जाएगा 0 into 11 तो तुम्हें समझ में आया इतना ही से hint मिल गया हमें अगर हमने क्या क्या r का value 2 तक ले गए तो हमें क्या मिल गया 2 square मिल गया चलो एक और करके दिखा दे रहा हूँ ये क्या हो गया a r is equal to 1 into a r is equal to 2 का value है 2 पर अब A निकालो R is equal to चलो एक और करके दिखा दे रहा हूँ तो 3 पर निकालेंगे तो क्या हो 106 326-15 फिर ये 1 हो जाएगा तो अब हमने क्या क्या A R is equal to 1 पर calculate किया into A R is equal to 2 पर into A R is equal to 3 पर calculate किया तो ये हमें क्या मिल गया इसका value तो हमने अल्रेड़ी है निकाल रखा है 102 square 1 sorry मेरी रित हुई handwriting गंदी हो गई तो 1501 इसको multiply करते तो multiply करते तो क्या हो जागा 1 into 1 1 2 into 0 तो 1 ही हो गया, ये क्या हो गया 5 और ये क्या हो गया 5 plus 4 9, तो 9 को क्या लिखा 3 square और multiply करोगे जीरो बना जाएगा तो हमें क्या दिख रहा है हमें ये दिख रहा है क्या है कि अगर हमने r is equal to 1 लिया, r is equal to 2 लिया, r is equal to 3 लिया तो क्या मिल गया 3 तक, r का value 3 तक रखके उसको multiply किया तो 3 पे square आ गया तो अगर इसको तुम continue करोगे 50 तक रखके multiply करोगे तो क्या मिल जाएगा 50 square as simple as that इतना simple question होई नहीं सकते है तो यहाँ पर या answer आ जाएगा हमारा ये मैंने पूरा करके देखा रखका है, देखो ये सब calculate किया है last में answer आ जाएगा 50 square ठीक है, तो ये भी question होगिया जाएगा हमारा